दूस्तों आज की कहानी है पोता बहु मेरी बहु तो मेरी सेवा ही नहीं करती दूस्तों कहानी सुरू करने से पहले अगर आपने सैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हूं तो कर लीजिए ताकि आपके पास पौं सके अर नया वीडियो ससुराल के देरी पर खड़ी निलाक सी ससुराल का वेंभव देख हैरांती इस गर आंगन में तो उसके गाव के कहीं गर समाज जाए हैरांती अपनी तकदीर भर की कैसे इस गर का रिष्टा आया उसके लिए हमा से सुना था कि विरादरी के एक गर के विया में सासुमा ने देखा था उसे और उसकी खुश्रती पर रिज कर विया का प्रस्ता बेजा था उसके गर निलाक्षी अंदर आओ बेटा स्वागते तुमारा इस गर आंगन में कहते हुए सासुमा अरुना जी ने उसे गरे लगा लिया डेल सारे रस्तन निभाए जा रहे थे पूरा गर में मानों से पटा था हर तरफ निलाक्षी की सुन्दरता की सशा हो रही थी और अरुना जी द्रफ से अपना सिर उठाई पूरे गर में घुम रही थी मैं मानों के आँ भगत में क्या कोई कमी सोडी जानी थी बिलकुल नई इस गर के अखिले बेटे रागव की साधी थी बनारस बोदपुर जयो और कहां कहां के खांसा में बुलाए गए हर समय अलग अलग का भोजन अलग तरफ ये जलपान इतने सारे इंतजाम के बाद भी एगावाद बार बार अरुना जी को विश्लित के जारा था रे कोई मुझे तो बहुर या से मिला दो कोई मुझे उसका मूर दिखा दो अरे राणिया कोई मेरी लक्षमी को कोई तो दिखा दो बार बार ये आवाज आ रहा था लेकिन जैसे किसी का दियान ना हो उस पर निलाग सी बार बार उस आवाज को सुन परेशान हो रहे थी धीरे से रागव से पूशा कौन है किन की आवाजे किसी बुला रही है रागवने का दादी है कमरे में आओ तुमें ले सलू कमसी में रसम खतम होने का इंतजार कर रहा था फिर उसने मा को आवाज लगई मा हम दोनों दादी से मिलने जरा अरुना जी परेशान हो गई अरे कहा ले जाएगा उनके पास दिमाग खराबे कई कुस खीस दिया कुस उल्टा पूल्टा बोली दिया रने दो बाद में मोखा देखकर ले जाऊंगी मैं लेकिन मा में हुना कम से दादी आवाज दे रही है मैंने का सूप बैठो तो बैटो सुनते क्यों नहीं करते हुए बैटे को गुड़क सूप करा दिया आप निलाक्सी को बरदासत नहीं हुआ अपने घर में भी वह गलत को गलत करने के लिए ही जानी जाती जी सो यहां भी बोल पड़ी मा कुस नहीं होगा और वह पागल कैसे उन्हें मुझे देखने के आद उरता है उन्हें ये पत्ता है कि घर में नहीं बहु आई है तो वह पागल कैसे हैं उमर के साथ सरीर और दिमाग ठगने लगता तो हम ये भूल जाते हैं कि हम भी एक दिन बुड़ी होगे करते हुए रागल से बोली रागल सलिय दादी से आसिरवाल ले ले बहु की वासु नरुणाजी सनरग ऐसा लगा अपनी सास की जगा खुल को देख रही हो या बहु ये समझा रहे है कि आप भी यही दुरगती होने वाली है दिमाग में ऐसा जोरदार जटका लगा कि बहु के पीसे पीसे सलने लगी आओ आओ बहु रागव तुम दोनों दादी सास का आसिरवाल लेलो मरता क्या ना करता कुसी सब्दों और कुस पलों में बहु ने पीडियों के अंतर का पाट दिया दादी सास के कमरे में पाउंसी निलाक सी देखा दूद सी उजली परी जैसी दादी सास पलंग पर बैठी थी रादा उनके सामने सोटा सा लगडी का कसी दाकारी संदुग रख रही थी निलाक सी को देखा भाव से भार उटी दादी जी बुड़ी सुकी सी आँखों में जाने कितने बरस बाद खुसी के आशु सलक आई निलाक सी ने जाकर उनके पाव पर अपने आशल रक्सिर की जुका दिया जुग जुग जी और आम सी आतुम दोनों सदा सोभाग्य वद्दी रव तुमारे घर आंगन में नन्ने मुने खेले कहते हुए लकीरों से भरे सेरे पर जैसे कितने निर्शन बाव देरने लगे फिर खुदी खिल खिलाने लगी बिना किसी हशी मजा के ये वक्त का मार था जिसने उनके सोचने समझने की सक्दी को शिक्ष्ट हो रही थी निलाक्सी ने उनके सेरे को अपने हादों में ले लिया अंट प्यार से आसे नियारा जैसे सोटे से मासुम बच्चे को देख रही वो फिर असानक से दादी जी वर्तमान में लोट आई समर्दी वापस आई तो रादा को जोर से डाट लगई क्यों रहे संदुक खोला क्यों नहीं क्या समकुस तो हड़ब लेना साथी है अच्छा अच्छा मेरे बेटे की दूलने तू ना दे भागियां से ये हार तुझे ना दूंगी बहु है तो क्या ओ फिर समर्दी सली गई नई दोकरानी का बहु मान कर डाटने लगी निलाक्षी समस गई वहार उनके हाथों से अपने गले में खुदी डलवाली और अपना माता उनके सरणों पर रख दिया ऐसा भावुक दर्श्य की जिसने रिष्टेदार सभी के आँखों में आसु थे अरुणा जी निलाक्षी को देख तगली में ती गलती का ऐसा सोरा था लेकिन सेरे संतोस का भाव था कि हाँ उन्हें बहुत प्यारी बहुत मिली जो उनकी तरह तो बिल्कुल नहीं है दादी जी ने निलाक्षी को उठा कर सीने से लगा लिया तभी उनकी नजर अरुणा जी पर बड़ी बड़े कातर नजर से नियारा ऐसा लगा आँखों ही आँखों में उन्हें गूर कर निकल जाएगी फिर मुस्कुराती हुई बोली आजा बव तु गले नहीं लगेगी अपने सास के आजा आजा तुझे भी नोलका दोंगी सुन साक्री करेगी मेरी मेरी बव बड़ी खडू से मेरी सेवा नहीं करती जाने किया किया बड़ाने लगी वह लेकिन बाएं फैला फैलाई अरुणा जी को बुलाती रही अरुणा जी जाकर गले लग गई जानती थी वह सारी कडवड़ाई टूनी ने तो सास को दिया था सास से गले लगाज बहुत रुई आज उन्हें अपने केक सस्मूस पस्तावा हो रात था दादी जी जल्दी जल्दी दोनों बववों को अपने सक्ती हिन बहों में समेटे जा रही थी ऐसे जैसे कोई अन्मों सीजुन से सिन ना जाए आज एक सद के नी से तीन पेडियां एक सद मूस्कुरा रही थी आज एक सद मूस्टी जल्दी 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 जल्दी